हेलो बच्चो कैसे हो आप आज हम कक्षा चार गनित सीत कालीन अवकास ग्रेकारे करेंगे तो चलिए सीत कालीन अवकास ग्रेकारे कक्षा चार गनित हल करते हैं एक जनवरी 2022 सनिवार को आप जग्रेकारे हल करेंगे उसमें गतिविधी 31 दिसंबर 2021 की रात थी और रिमा ने साल का इंतजार कर रही थी वह जानती है कि आधी रात के बाद नया वर्स 2022 होने वाला है उसने घड़ी की ओर देखा घड़ी में समय था नया साल आने में कितना समय है तो बच्चों यहां पर घड़ी दी गई है आप इसमें समय देखकर यहां पर लिखेंगे और कितना समय है नया साल आने में वहें भी लिखेंगे तो यहाँ पर घड़ी को ध्यान से देखने पर जो समय ग्यात होता है वह है 11 बज कर 40 मिनट अब रातरी का समय है तो यहाँ पी-म लिखेंगे रात को 12 बजे नया साल लग जाएगा तो इसलिए 12 में से 11 बज कर 40 मिनट घटाएंगे यहाँ आएगा 20 मिनट तो नया साल आने में कितना समय है 20 मिनट चलिए अगली गतिविदी करते हैं दूसरी गतिविदी परिवार में अपने बड़ों से उनके नय साल के संकल्प के बारे में पूछें और साथ ही उनके 2021 के एक अच्छे अनुभव के बारे में पता करें आपकी स्विधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ संकल्प पिता जी बच्चों को नहीं डाटूंगा माता जी रोजाना योगा करूंगी भाईया प्रति दिन 4 गंटे पड़ूंगा और अनुभव के बारे में पिता जी लोगडाउन के समय परिवार के साथ डेज सारा समय बिताया माता जी योगा करना सीखा भाईया घर पर नियमित रूप से पढ़ने की आदत विक्सित हुई अब एक आदत के बारे में सोचे और लिखें जिसे आप 2022 में अपने या आजपडोस में बदलना चाहते हैं तो यहाँ पर कोई बी ऐसी आदत जिसे आप बदलना चाहते हैं लिखेंगे आपकी सुईधा के लिए मैं यहां लिख रहावnd मैं अपने आसपडोस में लोगों को जाग रुक कर पानी के दुरुपयों करने की आरत को बदलना चाहूंगा तीसरी गतिविदी करेंगे संख्याएं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और साथ को इस प्रकार विवस्थित करें कि प्रतेक सीधी रेखा पर आयत तीनों गोलों का कुल जोड एक समाना है तो हमें इन संख्याओं को इन गोलों पर इस प्रकार विवस्थित करना है कि एक सीधी रेखा पर आयत तीन गोलों का कुल जोड एक समाना है तो इसे हल करने के लिए हम किसी भी एक कोने पर शुरुवात की संख्या जो की एक है लिखेंगे और दूसरे कोने में आखरी संख्या जो की साथ है लिखेंगे अब आप देखेंगे एक और साथ का कुल जोड हो जाएगा आठ इसी परकार एक तरफ छे लिखेंगे और दूसरी तरफ दो छे और दो आठ हो जाएगा फिर एक तरफ पांच लिखेंगे और दूसरी तरफ तीन तो आठ हो जाएगा अब बीच में जो संख्या लिखेंगी व अच्छो आप देख सकते हैं, यहाः पर एक वर्ग एक सैंटीमीटर का है, चेतरफल और अब यहाः लबाई गुना चोडाई, तो यहाः पर लंबाई कितनी है? चलिए हम लंबाई देखते हैं एक वर्ग, एक वर्ग सेंटिमीटर का है तो चलिए कितने वर्ग हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस तो दस हो गई, लंबाई अब इसकी चोड़ाई गिनते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच तो पांच हो गई, चोड़ाई तो दस गुणा पांच बराबर पचास तो छेतरफल कितना हो गया दस गुणा पांच बराबर पचास वर्ग सेंटिमीटर चलिए परीदी गयात करते हैं परीदी गयात करने के लिए क्या फोर्मूला होता है दो गुणा लंबाई जमा चोड़ाई तो दो गुणा लंबाई कितनी थी? 10 और जमा चोड़ाई कितनी थी? 5 तो दो गुणा 10 जमा 5 तो यह हो जाएगा दो गुणा 15 बराबर 30 तो परिधी हो जाएगी 30 cm चलिए आगे बढ़ते हैं गतिविदी 2 नीचे ग्रिड में दी गई किरियाओं को अपने लिए चुनें और देखें कि आप कितनी पंक्तियों की 4 किरियाओं कर सकते हैं बच्चो यहां ग्रिड में कुछ किरियाओं दी गई हैं हर पंक्ति में 4 किरियाओं हैं तो यहाँ आपको देखना है कि आप कितनी पंक्तियों की चारो क्रियाएं कर सकते हैं। माली जी ये लाइन पूरी पहली पंक्ती हो गई और ये वाली दूसरी पंक्ती यह तीसरी पंक्ती और ये चोथी पंक्ती चलिए पहली पंक्ती पढ़ते हैं हिंदी पुस्तक से एक पार्ट पढ़ना अपने परिवार का एक चित्र बनाना तीसरी किसी जानवर की मदद करना चोथी 30 सेकंड में 40 बार कूदना यदि आप चारो क्रियाई कर सकते हैं तो आप चारो पर सही का निसान लगाएंगे इसका मतलब आप एक पंक्ती की चारो क्रियाई कर सकते हैं फिर दूसरी पंक्ती की क्रियाई देखेंगे गुबारा फुलाकर उसके साथ गुबारा टैनिस गर के अंदर खेलना गुबारे में हवा बरके सभी खेलते हैं हाथ से मार कर तो इसी तरह से टैनिस खेलते हैं ये क्रिया ये आप कर सकते हैं घर के किसी बड़े से गणित के सवाल लेकर हल करना ये क्रिया भी आप कर सकते हैं किसी को खुश करना आप किसी को खुश करने के लि फिर इसी प्रकार तीसरी पंक्ति की क्रियाएं देखेंगे तीन दिनों के लिए कोई भी तीन जिम्मेदारी लेना आपने घर परिवार में कोई भी तीन जिम्मेदारी तीन दिनों के लिए ले सकते हैं जैसे प्रति दिन बजार से दूद लाना, घर में मम्मी की मदद करना, स करना हर बार अपनी बोजन की थाली को खत्म करना यहांड बाद है जो बनाइ जासकते हैं इसकेबाद चोथी कर्या सब्दो का उप्योग करना शमा करें धन्यवाद प्लीज्ट किर्पिया इत्याद vita तो अगर ये चारो क्रियाएं आप कर सकते हैं तो तीसरी पंक्ति की भी आपके सारी क्रियाएं बज़ेंगी चोथी पंक्ति की क्रियाएं किसी को धन्यवाद देना कोई काम आपके लिए करता है तो हम बोलते हैं धन्यवाद थैंक्यू अपने कपडों की अलमारी को व्यवस् क्रियाई कर सकते हैं जैसे मैं 4 पंक्तियों की चारो क्रियाओं को कर सकता हूं तो मैं यहा लिखाएं की पूरा कर परंगे में शक susan तो मैं इसका उत्तर लिख conversations व्हार अपने रुशार करने के तो आप कितनी पंग्तियों की कितनी कर सकते हैं चले आगे बढ़ते हैं गतिविदी तीन आपको पांच वर्ग बनाने के लिए कितनी नियूंतम माचिस की तीलियों की आवश्यक्ता होगी संकेत अब यहां पर संकेत भी दिया गया है और कहा गया है कि पांच वर्ग बनाने के लिए नियूंतम कितनी माचिस की तीलियों की आवश्यक्त 10 यहां से 11 12 13 14 15 16 तो कितनी माचिस की तीलियों की आवश्यक्ता होगी 16 तो यहां हम 16 माचिस की तीलियों की आवश्यक्ता होगी लिखेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं 10 जनवरी 2022 सौमवार को आप जग्रे कारे हल करेंगे उसमें गतिविदी एक एक संतुलित आहार में भोजन के सभी घटक प्रयाप्त मातरा में सामिल होते हैं और यहां भिन लोगों के लिए अलग होता है यहां बढ़ते बच्चों के लिए संतुलित आहार के लिए पाई चार दिया गया है तो बच्चों जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर एक पाई चार्ट दिया हुआ है और उसमें सामने अलग-अलग रंगों से फलो सबजियां अनाजव खादान वसावचीनी अंडे वदालें दुग्ध उत्पाद इत्यादी अलग-अलग मात्रा में दिखा करें तो हमें यहां बोजन के यह सभी घटक हमारे संतुलित अहार में कितनी-कितनी मात्रा में होने चाहिए उन्हें बढ़ते क्रम में लगाना है तो चलिए पहला हम लिखेंगे वसावचीनी यहां आप देख सकते हैं यह जो हिस्सा है वसावचीनी का है इसको हम एक नमब डाल देंगे, दूसरा दुख दूत पाद, यहां पर हम दो नमबर लिखेंगे, तीसरा अंडे वर दाल, यहां हम देख सकते हैं, यह ग्रीन हिस्सा है, हरा हिस्सा है, यह अंडे वर दाल के लिए है, तो तीसरे नमबर पर यह हो जाएगा, और चोथे नमबर पर होगा, वह है फल और सब्जियां तो यहां हम पांच नमबर डाल देंगे तो एक नमबर वाला जो है सबसे कम मात्रा में फिर दो नमबर उससे ज्यादा मात्रा में तीन नमबर उससे अधिक चार नमबर उससे अधिक और पांच नमबर पर जो है वह सबसे अधिक मात्रा में हमें लेन तो बच्चो इसमें आप एक थाली का चित्र बना सकते हैं और उसमें आप दोपैर के भोजन में जो भोजन के सभी अव्यव हैं उनके साथ अपने भोजन का चित्र यहाँ पर बना सकते हैं तो इस थाली में आपको जो जो भोजन आप खाते हैं उसका चित्र बनाना है आपकी इस वीधा के लिए मैंने यहाँ पर भोजन के सभी अव्यों के साथ दो पैर के भोजन की थाली का चित्र बना दिया है जिसे देखकर आप आसानी से चित्र बना सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं गतिविधी तीन हल करें प्रस्ण वाचक चिन्द के स्थान पर क्या आएगा यह जो चिन्द होता है इसे प्रस्ण वाचक चिन्द केते हैं question mark केते हैं तो जहाँ जहाँ पर यह चिन्द है उसके इस्थान पर क्या आएगा वह हमें यहाँ लिखना है पहला आप यहाँ देखेंगे 9 गुणा 6 बराबर तो कितना होता है 54 तो यहाँ 54 लिख देंगे अब आप यहाँ देख सकते हैं कि 54 में क्या जमा करें कि 80 आए तो इसके लिए 80 में से 54 को घटा देंगे तो 26 आएगा यहाँ 26 लिखेंगे अब 2 को किस से गुणा करें कि 26 आजाए तो यहाँ 26 को 2 से भाग देंगे तो 13 उत्तर आएगा यहाँ 13 लिखेंगे अब इदर देखेंगे आप कि 5 को किस से गुणा करें कि 60 आ जाए तो यहां हम 60 को 5 से भाग देंगे तो 12 आएगा यहां 12 लिखेंगे अब यहां देख सकते हैं कि 20 को किस से गुणा करें कि 60 आ जाए तो यहां हम 60 को 20 से भाग देंगे तो 3 आ जाएगा यहां 3 लिखेंगे अब यहां देख सकते हैं कि उपर 12 हैं और गुणा यहां नीचे 20 तो 12 गुणा 20 हो जाएगा 240 तो यहां 240 लिखेंगे अब 80 को किस से गुणा करें कि 240 आ जाए तो इसके लिए हम 240 को 80 से भाग देंगे तो आएगा 3 तो यहां 3 लिखेंगे आप किस विधा के लिए मैंने इने हल करके सभी खालिस्थान को भर दिया है चलिए आगे बढ़ते हैं दिनांक 13 जन्वरी 2022 वीरवार को आप जो ग्रह कारे हल करेंगे उसमें गति विधी एक अपनी ओनलाइन कक्षाओं में सीखे गए पैटर्न डिजाइन का उप्योग करके अपने माता पिता के लिए धन्यवाद कार्ड बनाएं तो बच्चों आपको विभिन तरह के पैटर्न का प्रियोग करते वे एक ग्रेटिंग कार्ड बनाना है अपने माता पिता के लिए और उस पर लिखना है थैंक्यू मॉम एंड डैड धन्यवाद मम्मी पापा या फिर आप लिख सकते हैं थैंक्यू मम्मी पापा आपको उस पे तरह तरह के पैटर्न जो भी आपने सीखे हैं वो बनाने है आपकी स्वीधा के लिए मैंने यहाँ पर कुछ चित्र लगा दिये हैं जिनने देखकर आप आसानी से ग्रेटिंग कार्ड बना सकेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं गतिविधी दो क्या आप कागज से अपनी पैंसिल को उठाए बिना चार सीधी रेखाओ के साथ नो बिंदो को जोड़ सकते हैं तो लिखेंगे हाँ आप किसी भी लाइन पर दो बार नहीं जा सकते तो यहाँ पर आपको पैंसिल को उठाए बिना केवल चार सीधी रेखाओ के साथ इन नो बिंदो को जोड़ना है आपकी स्वीधा के लिए मैंने यहाँ पर एक वीडियो बनाई है जिसे देखकर आप इन नो बिंदो को चार सीधी रेखाओ से जोड़ना आसानी से सीख जाएंगे और जिंदगी भर नहीं भूलेंगे तो चलिए वीडियो देखते हैं चलिए नो बिंदो को बिना पैंसिल उठाए चार सीधी रेखाओ से जोड़ना सीखें वीडियो देखने के बाद चलिए आगे बढ़ते हैं गती विदी 3 निमनलिखी चार्ट के अनुसार स्वैम को स्कोर करें आप यहां देख सकते हैं कि एक तालिका दी गई है जिसमें स्कोर 1,2,3 बारंबारता कभी नहीं के लिए 1, कभी कभी के लिए 2, हमेशा के लिए 3 तारे भी 1 है तो 1 देना है, 2 है तो 2 देने है, 3 है तो 3 देने है अब आप नीचे दी गई क्रियाओ को पड़ेंगे और स्वैम को स्कोर देंगे आपकी सूरीधा के लिए मैंने स्वैम को कुछ स्कोर देने की कोशीश की है जैसे पहली क्रिया, चीजों को व्यर्थ ना करना तो इसमें मैंने स्वैम को स्कोर दिया है 3 हमेशा दूसरा आत्म सैयम तो इसमें भी मैंने अपने आपको स्कोर दिया है तीन हमेशा तीसरा दूसरों के प्रती सहानभूती तो इसमें स्कोर दिया है तीन हमेशा अगर आप कभी कभी सानगूती दिखाते हैं तो 2 स्कोर देंगे और कभी नहीं दिखाते तो 1 स्कोर देंगे चोथा पढ़ाई वह खेल में संतुलन तो इसमें स्कोर दिया है मैंने स्वैम को 1 एक कभी नहीं मैं पढ़ाई और खेल में संतुलन नहीं कर पाता इसलिए मैंने अपने आपको एक स्कोर दिया है पांचमा जिम्मेदारी लेना इसमें मैंने स्वैम को तीन स्कोर दिया है छटा दूसरों को खुश रखना तो इसमें मैंने स्वैम को स्कोर दिया है दो सात्वा प्रकृति के लिए प्रेम तो इसमें मैंने स्वैम को स्कोर दिया है तीन हमेशा प्रकृति के लिए प्रेम दिखाता हूँ आठवा पानी बचाओ इसके लिए तीन स्कोर दिया है हमेशा पानी बचाने का प्रियास करता हूँ नोवा प्लास्टिक बैग का इस्तमाल ना करना हमेशा मैं प्लास्टिक बैग का इस्तमाल नहीं करता हूं हमेशा तो तीन स्कोर दिया है दसवा जानवरों के लिए सहानुभूती हमेशा मैं जानवरों के प्रती हमेशा सहानुभूती दिखाता हूं चलिए अब अपना स्कोर count करता हूँ, तो आप देखते हैं, पहले क्रिया में 3 स्कोर था, दूसरी क्रिया में 3 स्कोर, तीसरी क्रिया में 3 स्कोर, चोथी में 1, पाचवी क्रिया में 3 स्कोर, छटी क्रिया में 2 स्कोर, साथवी क्रिया में 3 स्कोर, आटवी क्रिया में 3 स्कोर, नोवी क्रिया में 3 स्कोर, अब इनको कुल जोड़ेंगे तो मेरा कुल स्कोर हुआ 27 तो आपने कितने तारे के तरित के 27 तारे तो बच्चों आपका शीतकालिन अवकास ग्रीकार्य यहां पूरा होता है आपको यह वीडियो कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं तो बच्चों यह वरक्षीट यहां कम्पलीट होती हैं अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें अन्य विश्यों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल नौलेज किंगडम थैंक यू